बच्चों, welcome to my YouTube channel Jojas Study. मैं हूं Jyoti Gupta. मैं लेकर आई हूं नाइन्थ क्लास की मैथ्स, जिसकी एक्सरसाइज है 8.2 और क्वेश्चन जो है वो है हमारा छठा। छठा क्वेश्चन कह, कह रहा है, दर्शाइए कि किसी चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड परस्पर समद्विभाजित करते हैं। ठीक है, तो हमने इन्होंने एक चतुर्भुज दिया है, कोई सा भी चतुर्भुज दिया है, हमने हमने यहाँ पे एक चतुर्भुज बना दिया और इसके मध्य बिंदु मतलब जैसे कि ये हमारा एक चतुर्भुज ए बी सी डी दिया गया है, इसके मध्य बिंदु जो है वो मैंने पी क्यू आर एस जो है बना दिए, हमने इनको मिला दिया, इन जो मध्य बिंदु थे उनको हमने मिला दिया। मिलाने पर अब ये इनके कहने का मतलब क्या है, ये वाली जो भुजा है वो इस भुजा के बराबर है, ये वाली जो भुजा है इस भुजा के बराबर होती है। ये चीज़ हमको सिद्ध करना है। तो क्या करना है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, मान लो यहाँ पे ओ है तो इनके कहने का मतलब हुआ एस ओ जो है वो ओ क्यू के बराबर है तथा हमारा आर ओ है जो वो हमारा ओ पी के बराबर है। ये चीज़ जो है वो हमको सिद्ध करनी है। ठीक है, अब ये चीज़ हमारी कैसे सिद्ध होगी, तो भाई कोई भी चतुर्भुज दिया है, अब इन्होंने बताया नहीं कि ये कैसा चतुर्भुज है, तो हम क्या करेंगे भाई, हमारे जो मध्य बिंदु हैं इनको हम सबको मिला देते हैं। सभी मध्य बिंदुओं को आपस में मिलाने पर हमारा एक चतुर्भुज बनता है। ठीक है, अब अगर हम इस चतुर्भुज को, बने हुए चतुर्भुज को समांतर चतुर्भुज प्रूव कर दें तो हमारा काम जो है वो बन जाएगा। अब काम हमारा कैसे बनेगा तो चलिए देखते हैं। इसके लिए हमें कुछ और भी करना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, ये जो हमारा विकर्ण ए सी है इसको हम बना लेते हैं। ठीक है, हमने विकर्ण ए सी बना लिया। अब हम इस चैप्टर में क्या पढ़ रहे हैं, मध्य बिंदु प्रमेय पढ़ रहे हैं ना, तो इसको हम समांतर चतुर्भुज कैसे बनाएंगे। मध्य बिंदु प्रमेय से हम हमको पता है कि भाई आ, ये जो हमारी रेखा है, ठीक है, हमने अगर इसको इसके समांतर कर दिया तो हम कह सकते हैं कि भाई ये रेखा और ये रेखा बराबर हो गई और एक दूसरे के समांतर हो गई, तो हम हमने ये समांतर चतुर्भुज प्रूव कर दिया। अब समांतर चतुर्भुज अगर प्रूव हो ही गया तो भाई समांतर चतुर्भुज की एक प्रॉपर्टी हमने पढ़ी हुई है, वो हमारी प्रॉपर्टी होती है समांतर चतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। अगर ये हमारा समांतर चतुर्भुज है पी क्यू आर एस, तो इसके विकर्ण क्या है, पी आर और एस क्यू, मतलब एक दूसरे को समद्विभाजित करेंगे, मतलब एस ओ जो है ओ क्यू के बराबर हो जाएगा, ओ पी जो है वो ओ आर के बराबर हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं किस त्रिभुज की, आ, हम यहाँ पे बात करने वाले हैं ए सी डी, त्रिभुज ए सी डी में, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ए सी डी में, ठीक है। हमने क्या किया है भाई, ए सी तो हमने खींच ही लिया है। ये चीज़ आप रचना वचना अगर लिखना चाहते हैं तो वहाँ पे लिख सकते हैं कि रचना में आपने ए सी को मिलाया, ठीक है। तो हमको पता है भाई, हमने मध्य बिंदु प्रमेय पढ़ी थी, हालांकि मैंने आपको पहले ही बताई हुई है। मान लो कोई त्रिभुज हमारा ए बी सी है, ठीक है। अब ए बी सी है, आपको ए बी का मध्य बिंदु पता है, ए सी का मध्य बिंदु पता है। आपने जब इन दो मध्य बिंदुओं को मिलाया तो ये जो हमारी रेखा बनी है, मान लो एम एन बनी है, तो ये जो मध्य बिंदु रेखा होती है वो हमारी इसके समांतर हो जाती है। तो हम इसको चीज़ को कैसे लिख सकते हैं, एम एन समांतर बी सी। और दूसरी ही हमारी इसमें एक और चीज़ निकल के आती है, जो हमारी एम एन होती है वो बी सी का आधा होती है जस्ट, मतलब इसका जस्ट आधा एम एन है। ये होती है हमारी मध्य बिंदु प्रमेय, ठीक है। अब इसी में हम ऐसे ही देखते हैं भाई, हमको पता है रेखा, ये हमने त्रिभुज कौन सा लिया है, डी ए सी लिया है, तो इसका मध्य बिंदु एस है, इसका मध्य बिंदु आर है, मतलब हमको मध्य बिंदु जो है वो पता है। हमने इनके मध्य बिंदु को मिला भी दिया एस आर, तो वो हमारे ए बी जो ए बी से बने जो हमारी रेखा है ए सी, इसके समांतर भी होगी और एस आर जो होगा वो ए सी का आधा भी होगा। किससे, मध्य बिंदु प्रमेय से। तो यही चीज़ जो है वो हम लिखने जा रहे हैं। तो हम यहाँ पे देखेंगे, हम यहाँ सबसे पहले लिखेंगे ए डी का मध्य बिंदु, ठीक है, वो क्या है, एस है, ठीक है, और हमारा डी सी का मध्य बिंदु आर है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि अतः ये हमारा जो एस आर है, ठीक है, ये समांतर हो जाएगा ए सी के। अब ये हमने ए सी के समांतर तो कर दिया है, साथ ही हम एस आर को ए सी के आधे के बराबर लिख सकते हैं। ये चीज़ जो हमने लिखी है वो किससे लिखी है, मध्य बिंदु प्रमेय से लिखी हुई है, ठीक है। अब मध्य बिंदु प्रमेय आपको समझा दी, ठीक है। ये चीज़ हमको पता चल गई है कि भाई एस आर जो है इसके समांतर हो गया है और इसका आधा भी हो गया है। अब हम बात करते हैं कौन से त्रिभुज की, ये जो हमारा त्रिभुज दिया गया है ए बी सी, अब इसकी हम बात करने वाले हैं। इसमें भी हम सेम यही करेंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, अब ए बी सी में हमारा ए बी का मध्य बिंदु, ठीक है, ए बी का मध्य बिंदु जो है वो हमारा क्या है, तो ए बी का मध्य बिंदु जो है वो है हमारा पी है, ठीक है। अब हमारा बी सी का मध्य बिंदु क्या है, हमारा क्यू है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि हमारा पी क्यू जो है वो समांतर हो गया है किसके, ए सी के, ठीक है। अब हम और भी लिख सकते हैं, यहाँ पे अतः लिख देते हैं, तथा पी क्यू जो है वो हमारा आ, बराबर हो जाएगा किसके, ए सी के आधे के बराबर। और ये भी हमारी कौन सी प्रमेय है, ये भी हमने मध्य बिंदु प्रमेय से ही किया हुआ है, ठीक है। तो ये भी हमने मध्य बिंदु प्रमेय से कर दिया। इसमें हमारा क्या आया है भाई कि एस आर जो है, इस इन दोनों से चाहे तो हम इसको समीकरण एक मान लेते हैं, इसको समीकरण दो मान लेते हैं। अब हम यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक व दो से। अब समीकरण एक और दो से हमें क्या पता चल जाएगा कि ए सी जो है वो एस आर के समांतर है और यहाँ पे ए सी जो है पी क्यू के समांतर है, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि इनडायरेक्टली हमारा एस आर जो है वो पी क्यू के समांतर हो जाएगा, ठीक है। एस आर जो है वो पी क्यू के समांतर हो गया, ठीक है, एस आर पी क्यू के समांतर हो गया। और हमें एक और चीज़ मिलती है, पहले हम अपनी प्रमेय जो यहाँ पे हमने लिखी हुई है वो हटा देते हैं, ठीक है। तो ऊपर से लिखना स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे इसको डिवाइड कर देते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब इसके आगे लिखना पड़ेगा तथा हमारा ये जो है यहाँ ए सी बटे दो बराबर है एस आर के, यहाँ पे भी ए सी बटे दो है पी क्यू के बराबर, तथा हम लिख सकते हैं पी क्यू जो है वो हमारा बराबर हो गया है एस आर के। अब समांतर चतुर्भुज प्रूव करने के लिए, ठीक है, अगर आपको यहाँ पे लाइट दिख रही है तो मैं नीचे लिख देती हूँ, पी क्यू जो है वो बराबर हो गया है एस आर के, ठीक है। तो हमने आपको पहले ही बताया हुआ है कि भाई समांतर चतुर्भुज प्रूव करना है तो समांतर चतुर्भुज में चार भुजाएं होती हैं, उसकी एक जोड़ी जो भुजाएं होती हैं उनको हम बराबर और समांतर अगर प्रूव कर देते हैं एक सिर्फ एक जोड़ी भुजाओं को ही, तो हमारा हमारा वो चतुर्भुज जो मिलता है वो समांतर चतुर्भुज हो जाता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे समांतर भी प्रूव कर दिया, बराबर भी प्रूव कर दिया। तो हम कह कह सकते हैं अतः <coughs> यहाँ पे आप यहाँ पे लिख सकते हो अतः चतुर्भुज पी क्यू आर एस में पी क्यू जो है बराबर है एस आर के तथा पी क्यू जो है वो एस आर के समांतर है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं आ, हम कह सकते हैं से हम कह सकते हैं कि चतुर्भुज, इसको हटा देते हैं, ठीक है, चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक कैसा चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है, ठीक है। अब ये समांतर चतुर्भुज हमने प्रूव कर दिया। अब हम कह सकते हैं ना भाई, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण क्या करते हैं, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं, <clears throat> तो हम यहाँ पे लिख देंगे चूँकि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण, ठीक है, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, अतः हम कह सकते हैं, मतलब हमको पता चल गया है समांतर चतुर्भुज के विकर्ण जो होते हैं एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब हुआ कि हमारा एस ओ जो है वो बराबर हो जाएगा ओ क्यू के, ठीक है, और तथा ओ आर जो है वो बराबर हो जाएगा ओ पी के, ठीक है। इस तरीके से हम ये लिख देंगे, ठीक है। तो हमको यही चीज़ प्रूव करनी थी और यही चीज़ हमने प्रूव कर दी कि भाई ये हिस्सा जो है इस हिस्से के बराबर है, ये हिस्सा इस हिस्से के बराबर है। तो क्वेश्चन जो है वो हमारा समाप्त हो चुका है, ठीक है। अब इन्हों इन्होंने एक लैंग्वेज भी बोली थी, वो अगर आप लिखना चाहें तो लिख देते हैं भाई। इन्होंने क्या कहा था लैंग्वेज में, मध्य बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड परस्पर समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। तो मध्य हम यहाँ पे चाहे तो ये लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं चतुर्भुज के चतुर्भुज के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाले रेखा खंड परस्पर समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। इस तरीके से अगर लैंग्वेज भी लिखना चाहते हैं तो लिख लेना, थोड़ी राइटिंग अच्छी नहीं है, ठीक है, क्योंकि झुककर लिखने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी। तो क्लास जो है आपको अच्छी लगी होगी तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को वीडियोस को शेयर करना मत भूलिएगा अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड्स वगैरह जो भी आपका सर्कल हो, ठीक है, वहाँ पे आप सेंड करना भी, शेयर करना भी मत भूलिएगा। और हमारे ऐप पे अपनी क्लास जो है फ्री में बुक्स वगैरह, मेरे hand written notes, printed notes वगैरह और वीडियो लेक्चर वगैरह सब कुछ आपको वहाँ प्रोवाइड कराया जा, जा रहा है, बिल्कुल फ्री में ऐप है, तो ऐप को भी डाउनलोड कर लेना। आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।